Hello friends, मैं हूँ अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ कच्चे केले की सब्जी, जो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, आयरन रिच और विटामिन से भरपूर, जिसे खाने की कई ज़्यादा फ़ायदे हैं, साथ ही साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी है। ऐसे टेस्टी सब्जी के लिए मैंने लिए कच्चे केले। यह है कच्चे केले। उसके अलावा मैंने लिया है तेल, बारीक कटा टमाटर, हरी मिर्च, प्याज, कस्तूरी मेथी, नमक, अदरक लहसुन का पेस्ट, धनिया पाउडर, हल्दी, मिर्च पाउडर और ये है हाफ स्पून गरम मसाला, एक तेज़ पत्ता, करिया पत्ती का स्ट्रिप है और धनिया पत्ती गार्निशिंग के लिए है। अब हम करते हैं आगे का प्रोसीजर। सबसे पहले केले की दोनों साइड से कॉर्नर कटिंग करके मैं उसका छिलका उतार रही हूँ। आप चाकू या पीलर किसी से भी छिलका उतार सकते हो। उसके बाद हम इसको कटिंग करेंगे। कटिंग करने के लिए या तो आप इसके छोटे क्यूब कर सकते हो या राउंड शेप में भी कर सकते हो, लंबे शेप में, जिस तरीके से आपको पसंद है उस तरीके से आप उसे कटिंग कर लेना, बट ज़्यादा पतला नहीं करना है, थोड़ा मोटा रखना है। मैंने सारे केले राउंड शेप में कटिंग कर लिए। अब मैंने इसके ऊपर डाला हाफ स्पून हल्दी पाउडर, हाफ स्पून नमक डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अगर हम लोग ऐसे रख देंगे तो केले काले पड़ जाते हैं। अब मैं इसको 10 मिनट के लिए रख दे रही हूँ। तब तक मैं प्याज, टमाटर, हरी मिर्च को ग्राइंड कर लूँगी। अब मैंने एक पैन रखा है, उसमें डाला एक स्पून ऑयल। ऑयल जैसे गर्म हो गया उसमें मैंने डाले कच्चे केले। डाल के मैं इसको 2-3 मिनट तक भून लूँगी। ऐसा करने से सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चाहो तो बिना भुने मैरिनेट किए आप डायरेक्ट कच्चे केले डाल के सब्जी बना सकते हो, बट ऐसा भुनने से एक तो सब्जी जल्दी पक जाती है और टेस्ट बहुत अच्छे से आता है। केले को मैंने 2-3 मिनट तक हाई फ्लेम पे भुना है, धीमी आंच पे नहीं भुनना है, अदरवाइज़ वो गल जाएंगे। अब ये भुन गए, मैंने निकाल लिया। मैंने एक और पैन रखा है, उसमें डाला एक और स्पून ऑयल। ऑयल डाल के इसमें मैंने डाला है तेज़ पत्ता, उसके बाद हाफ स्पून जीरा और सरसों। जैसे ये क्रैकल हो गया उसमें मैंने डाला है एक स्ट्रिप करिया पत्ती। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं जीरा सरसों दिखाना भूल गई थी। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करके अब मैं इसमें डाल रही हूँ प्याज, जिसको मैंने ग्राइंड कर लिया था। इसी में मैंने 2 हरी मिर्च को भी डाल के ग्राइंड कर लिया। अब मैं इसको अच्छे से भून रही हूँ। जैसे ये थोड़ा सा भुन जाएगा अब मैं इसमें डालूंगी टमाटर प्यूरी। टमाटर को भी मैंने ग्राइंड करके रख लिया था। ये सब्जी बहुत जल्दी बनती है, बहुत टेस्टी है। इसको आप रोटी चावल किसी के भी साथ खाओ, सभी से इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। अभी मैंने टमाटर डाला है। टमाटर डाल के मैं थोड़ी देर भूनूंगी ताकि टमाटर और प्याज अच्छे से भुन जाए। अब ये भुन गया, इसमें मैंने डाला 1 स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स की हूँ। उसके बाद मैंने डाला है सूखे मसाले में हाफ स्पून हल्दी पाउडर, हाफ स्पून मिर्च पाउडर और 1 स्पून धनिया पाउडर डाल के मैं इसको अच्छे से भून रही हूँ ताकि मसाला अच्छे से भुन जाए। जैसे ये थोड़ा सा भुन जाएगा अब मैं इसमें डाल रही हूँ केले, जिसको हमने भून के रख लिया था। डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। इसके बाद अभी सब्जी बहुत जल्दी बन जाती है क्योंकि केले आधे पक चुके हैं, मसाला भी भुन चुका है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। पहले मैंने आधा ग्लास पानी डाला है, डाल के मैंने थोड़ा सा मिक्स किया है। अब मैं 1 ग्लास और पानी डाल रही हूँ। आप सब्जी अगर ज़्यादा पतली रखना चाह रहे हो तो थोड़ा ज़्यादा पानी डालो और गाढ़ी रखना चाह रहे हो तो थोड़ा सा और कम पानी भी डाल सकते हो। अब मैंने डाला है हाफ स्पून नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना। डाल के मैं इसको मिक्स करके अब मैं ढक के इसे 2-3 मिनट तक या जब तक कि हमारे केले अच्छे से गल नहीं जाते, मैं इसे मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए रख दूँगी।
4 मिनट बाद मैं चेक कर रही हूँ, सब्जी एकदम अच्छे से पक गई है, केले भी गल गए हैं, हमारी सब्जी बनके रेडी है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ स्पून गरम मसाला और थोड़ा सा कस्तूरी मेथी डाल के ऊपर से मैं डाल रही हूँ बारीक कटा धनिया पत्ती। गरम मसाला और कस्तूरी मेथी लास्ट में डालने से सब्जी का फ्लेवर बहुत अच्छे से आता है। अब मैं सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके ढक के 1 मिनट बाद मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। हमारी बहुत ही टेस्टी, हेल्दी, डिलीशियस कच्चे केले की सब्जी बनके रेडी है। अब आप भी इसे बनाइए। अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.